Hello students, welcome to online biology classes. बेटा हम जो क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी का chapter number eight human health and disease पढ़ रहे थे, पढ़ रहे हैं, इसमें इसमें बेटा हम काफ़ी हिस्से को कवर कर चुके हैं, जिसमें बेटा हमने अभी पिछले लेक्चर में हमने जो हमने वीडियो रिकॉर्ड किया था वो था बेटा immune system में कम कंप्लीट immune system. वो कंप्लीट immune system हमारा कैसे काम करता है और इसमें कौन कौन सी सेल्स, किस टाइप की सेल्स पार्टिसिपेट करती हैं, कैसे किसी पैथोजेंस को अर्थात एंटीजन्स को डिटेक्ट किया जाता है, कैसे उसको डिस्ट्रॉय किया जाता है, वो आपने उसको देखा बेटा, अच्छे से समझ लिया है। फिर उसके अलावा बेटा, इसके अलावा हम लोगों ने कुछ चीज़ें क्लास में भी पढ़ी थी, जैसे एक्टिव इम्यूनिटी, पैसिव इम्यूनिटी क्या होती है, वैक्सीनेशन क्या होता है, इम्यूनाइजेशन क्या होता है, एलर्जी और ऑटो इम्यूनिटी, ये सारी चीज़ें बेटा हम लोग पढ़ चुके हैं क्लास में। अब हम आगे बढ़ चुके हैं बेटा, वो अगला पार्ट है हमारा बेटा जो 8.2.7 पर है, वो हमारा immune system in the body. हमारी हमारी बॉडी में immune system कौन कौन से ऑर्गन्स immune system को, immune system का फॉर्मेशन करते हैं और ये कहाँ पर किस पोजीशन पर सिचुएटेड होते हैं, इस चीज़ को हम इस वीडियो लेक्चर में समझने वाले हैं बेटा। आपको पता है बेटा कि जो हमारा immune system होता है वो, वो जो हमारा immune system होता है वो, वो दो प्रकार का होता है, एक इन्नेट होता है, एक एडाप्टिव होता है। एडाप्टिव में आपने देखा था कि जो हमारी लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं वो, वो मेन रोल प्ले करती हैं। और ये लिम्फोसाइट सेल्स जो होती हैं बेटा, लिम्फोसाइट सेल्स जो होती हैं दो प्रकार की होती हैं, एक टी लिम्फोसाइट, एक बी लिम्फोसाइट। और जो बी लिम्फोसाइट्स होती है बेटा, ये आपका ह्यूमोरल इम्यूनिटी होती है, ह्यूमोरल इम्यूनिटी को शो करती है, और जो हमारा टी लिम्फोसाइट्स होता है ये सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी को शो करती है। तो ह्यूमोरल इम्यूनिटी में क्या था, आपने देखा था कि बी सेल्स होती है इसमें और ये प्लाज्मा सेल में कन्वर्ट होकर के एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करती है। एंटीबॉडी, एंटीबॉडी आपको, एंटीबॉडी का जो स्ट्रक्चर होता है बेटा वो, वो बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, उसको आप दिमाग में रखिएगा बेटा। आप उसको ध्यान से एक बार फिर से एनसीईआरटी का डायग्राम देख लीजिएगा कि एंटीबॉडी में कौन-कौन से, इसमें कितनी लाइट चेन होती है, कितनी हैवी चेन होती है और उसमें कौन-कौन सी बॉन्डिंग्स होती है, एंटीजन बाइंडिंग साइट्स कौन होते हैं, एन टर्मिनल क्या होता है और सी टर्मिनल क्या होता है, वेरिएबल साइट कौन होता है, कांस्टेंट साइट कौन होता है, क्या होता है, सब हमने आपको उस स्ट्रक्चर में नेक्स्ट वीडियो में हमने इसके पहले वाले प्रीवियस वीडियो में हमने बता दिया है बेटा, समझा दिया है आपको। होप वो अच्छे से आपको समझ में भी आया होगा। तो बेटा अब हम आगे देखते हैं बेटा, जैसे एनसीईआरटी को देखते हैं, एनसीईआरटी ने साफ-साफ लिखा हुआ बेटा the human immune system consist of lymphoid organ. जो हमारा ह्यूमन immune system होता है इसमें सबसे मे, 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 जो, जो, जो बनाता है हमारा जो immune system है जो बनाता है वो lymphoid organ बनाता है, और टिश्यूज़ होती हैं, कुछ सेल्स होती हैं और सॉल्युबल मॉलिक्यूल लाइक एंटीबॉडीज़। जो एंटीबॉडीज़ होता है बेटा हमारा, जिसको हम आर्मी ऑफ प्रोटीन कर रहे, कह रहे थे, ये सॉल्युबल मॉलिक्यूल्स होता है बेटा, ठीक।
अब ये immune system को आपने देखा था कि बेटा कैसे immune system किसी पैथोजेंस को रिकॉग्नाइज करता है और कैसे कैसे इसको डिस्ट्रॉय किया जाता है। जैसे आपको याद याद होगा बेटा कि टी सेल, टी हेल्पर जो थी, टी सेल की जो एक टी हेल्पर होता है वो किसी भी एंटीजन को डिटेक्ट करेगा और वो सिग्नल देगा किसको, बी सेल को। और बी सेल क्या काम करती है, प्लाज्मा सेल में कन्वर्ट होकर के एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करती है। और ये पाँच प्रकार के एंटीबॉडी होते हैं। और कौन कौन सी एंटीबॉडी बेटा हमें पैसिव इम्यूनिटी को शो करती है, ये भी हमने आपको बताया था। जैसे आईजीजी और आईजीए एंटीबॉडी जो होती है ये हमें मैटरनल से प्राप्त होती है, मदर से प्राप्त होती है, क्योंकि आईजीजी प्लेसेंटा को क्रॉस करके हमें प्राप्त होती है। और आईजीए एक सिक्रीटरी एंटीबॉडी होती है जो हमें कोलेस्ट्रम से प्राप्त होती है और टीयर से भी ये सिक्रीट हो सकती है, ठीक ना, टीयर से सिक्रीट हो सकती है। ये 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 बेटा सिक्रीटरी एंटीबॉडीज़ को कहते हैं। ठीक, चलो आइए देखते हैं बेटा, सबसे पहले समझते हैं बेटा कि ये जो हमारा lymphoid organ है ये क्या है बेटा और कैसे ये हमारे immune system को कंसिस्ट करता है। देखो बेटा, आपको पता है कि जो हमारी ब्लड सेल्स होती हैं, आपको आपको पता है कि जो हमारा immune system में जो आपके आपकी जो बी सेल्स होती हैं, टी सेल्स होती हैं, यानी जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं, ये सारी की सारी सेल्स टोट सारी की सारी सेल्स डब्ल्यूबीसी की ही एक टाइप्स होती हैं, डब्ल्यूबीसी का ही प्रकार होता है। तो कहने का मतलब है कि जितनी भी सेल्स हैं, जितनी भी सेल्स हैं वो सब कौन बनाता है बेटा, बोन मैरो बनाता है, ये बोन मैरो बनाता है। जब जब फीटल स्टेज में थे आप, ठीक है, जब फीटल स्टेज में थे, एम्ब्रियोनिक स्टेज में थे, तब उस दौरान ये ब्लड सेल्स को बनाने वाली कौन कौन सा ऑर्गन था बेटा, ये लीवर बना रहा था, लीवर बना रहा था। लीवर के पहले बेटा यॉक सेल्स बना रहे थे, ठीक, यॉक सैक बना रहा था। तो आपको सिर्फ इतना याद रख, रखना होगा बेटा कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में लीवर हमारे ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन कर रहा होता है और जैसे ही हमारे शरीर में ऑर्गेनोजेनेसिस होता है उस दौरान बेटा ऑर्गन्स के डेवलप होते हैं, बोन मैरो डेवलप हो जाते हैं और तब फिर ये बोन मैरो हमारे ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन करने लगता है, जिसमें जिसको जिस जो ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है बेटा। और आरबीसी का बनना बेटा एरिथ्रोपायोसिस कहलाता है, डब्ल्यूबीसी का बनना ल्यूकोपायोसिस कहलाता है, और जिसमें आपका प्लेटलेट शामिल होता है जिसको थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं, इसको हम थ्रोम्बोपायोसिस कहते हैं। यानी कि जितनी भी ब्लड सेल्स हैं, सभी ब्लड सेल्स को, सभी ब्लड सेल्स का <coughs> फॉर्मेशन कौन करता है बेटा, ये आपकी बोन मैरो करती हैं। तो आपको पता है कि जो हमारा इस एक्वायर्ड इम्यूनिटी होता है, उस एक्वायर्ड इम्यूनिटी में दो सेल्स शामिल होती हैं, एक बी सेल शामिल होता है और एक टी सेल शामिल होता है। बी और टी सेल्स को बनाने वाला कौन होता है बेटा, बोन मैरो बनाता है। और बोन मैरो और थाइमस, सुन लीजिएगा बात को बेटा, बोन मैरो और थाइमस यही हमारे प्राइमरी lymphoid organ होते हैं बेटा। जैसे अगर मैं कहूँ कि प्राइमरी प्राइमरी lymphoid organ कौन कौन से हैं, प्राइमरी lymphoid organ कौन कौन से हैं, प्राइमरी lymphoid organ होते हैं बेटा, ये क्या होते हैं, बोन मैरो होते हैं, बोन मैरो होते हैं। और दूसरा होता है बेटा थाइमस, दूसरा होता है थाइमस। इसमें क्या होता है, फॉर्मेशन ऑफ ब्लड सेल्स, ठीक है ना, इसमें क्या होता है, formation of formation of all blood cells, all blood cells, ठीक है ना, formation of all blood cells. तो जो ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है इसमें क्या होता है बेटा, इसमें इसका मैच्योरेशन होता है, ठीक है ना, मैच्योरेशन होता है, मैच्योरेशन होता है, formation of all blood cells. तो इसमें थाइमस में क्या होता है, ये ब्लड सेल्स का मैच्योरेशन होता है। जो हमारा सेकेंडरी लिम्फोसाइट्स है, सेकेंडरी लिम्फोसाइट्स है, <coughs> secondary lymphoid organ, secondary lymphoid organs है, सेकेंडरी lymphoid organ. इस सेकेंडरी lymphoid organ में बेटा आपकी शामिल होती हैं बेटा, ये आपके लिम्फ नोड शामिल होते हैं जो ग्रोइन रीजन पे प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर जो ग्रोइन रीजन पर प्रेजेंट होते हैं बेटा, ये आपके लिम्फ, लिम्फ नोड्स होते हैं, लिम्फ नोड्स होते हैं बेटा। आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में बेटा पेयर ऑफ पैचेस होते हैं, ठीक है ना, pair of patches, pairs of patches, patches होते हैं बेटा, पेयर ऑफ पैचेस होते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन में बेटा <coughs> अपेंडिक्स होता है, ठीक है ना, लार्ज इंटेस्टाइन बेटा अपेंडिक्स होता है, ठीक है ना। और बेटा यहाँ पर प्रेजेंट होता है बेटा टॉन्सिल्स, ठीक है ना, टॉन्सिल, टॉन्सिल, यानी ये इतना, ये, ये सेकेंडरी lymphoid organ होते हैं। अब, <coughs> अब इनमें होता क्या है, इस चीज़ को समझिएगा बेटा। सबसे पहले, सबसे पहले हम बोन मैरो में देखेंगे कि बोन मैरो में जब, जब लिम्फोसाइट सेल्स बन जाती हैं, ठीक है ना, जब लिम्फो, क्योंकि ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है और ब्लड सेल्स में जो लिम्फोसाइट सेल्स होती है वही मेजर रोल प्ले करती है किसमें, किसमें बेटा, ये आपकी एक्वायर्ड इम्यूनिटी में, ठीक है ना, एक्वायर्ड इम्यूनिटी में जो आपकी डब्ल्यूबीसी होती है बेटा, आप, आपको अगर याद होगा कि डब्ल्यूबीसी हमारी दो प्रकार की थी, थी बेटा, एक थी बेटा ग्रैनुलोसाइट्स, एक थी एग्रैनुलोसाइट्स। ग्रैनुलोसाइट्स में बेटा था आपका इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स, ठीक है, इओसिनोसाइट्स, ग्रैनुलोसाइट्स में था आपका इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स। जो आपका एग्रैनुलोसाइट था, एग्रैनुलोसाइट्स में आपका मोनोसाइट्स और ल्यूको, अ, अ, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट सेल्स थी। अब इओसिनोफिल्स, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल्स का इसका तो काम हम आपको पिछले वीडियो में बता ही चुके हैं, मोनोसाइट का भी काम बता चुके हैं। और जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं जो आपके एक्वायर्ड इम्यूनिटी के फंक्शंस को परफॉर्म करती हैं, इन लिम्फोसाइट सेल्स में <coughs> इन लिम्फोसाइट सेल्स, सेल्स भी बोन मैरो में बन रही होती हैं और यही लिम्फोसाइट सेल्स ही आपके एक्वायर्ड इम्यूनिटी को परफॉर्म करती हैं। कैसे करती हैं वो भी हम पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं, समझ चुके हैं बेटा। तो अब जो लिम्फॉइड सेल्स, जो लिम्फोसाइट सेल्स, जो लिम्फोसाइट सेल्स यहाँ पर बनती हैं, ठीक ना, लिम्फोसाइट सेल्स बनती हैं, तो जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं, जो बी सेल्स होती हैं, बी लिम्फोसाइट्स कहते हैं और हम उनको टी लिम्फोसाइट सेल्स कहते हैं, ठीक है ना बेटा। एक बी लिम्फोसाइट सेल्स है, एक टी लिम्फोसाइट सेल्स है। तो ये बी लिम्फोसाइट सेल्स और टी लिम्फोसाइट्स, इसको नोट कर लीजिएगा बेटा, ठीक है ना। बी लिम्फोसाइट सेल्स और T lymphocyte cells bone marrow में बनने के बाद जो टी लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं ये बेटा माइग्रेट कर जाती है कहाँ पर, थाइमस में। समझिएगा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम डिस्कस कर रहे हैं, बगैर ये, अ, अटेंटिव होकर के समझे बगैर ये आपको समझ में नहीं आएगा बेटा, लेकिन अटेंटिव होकर के समझेंगे तो ये आसानी से समझ में आ जाएगा बेटा। देखो बेटा क्या होता है, क्या होता है, bone marrow, bone marrow बोन मैरो और थाइमस, ठीक ना, बोन मैरो और थाइमस, ये दो सेल्स, दो, दो ऑर्गन हो गए। कौन सा? Primary lymphoid organ, ठीक है ना, ये प्राइमरी lymphoid organ हो गया, ठीक है, प्राइमरी lymphoid organ हो गया। सभी, सभी ब्लड सेल्स कहाँ पर बनती हैं बेटा? सभी ब्लड सेल्स बनती हैं इस बोन मैरो में। अब बोन मैरो में, बोन मैरो में जो बना, जो बोन मैरो में क्या बना, एक टी सेल्स बना जिसको टी लिम्फोसाइट्स कहते हैं, एक बी सेल्स बना जिसको <coughs> बी लिम्फोसाइट्स कहते हैं। ये टी लिम्फोसाइट्स यहाँ पर फॉर्मेशन होने के बाद, समझ लीजिएगा बेटा, टी लिम्फोसाइट का यहाँ पर फॉर्मेशन होने के बाद ये माइग्रेट कर जाती है कहाँ पर बेटा, इस थाइमस सेल्स में, ठीक है ना, माइग्रेट कर जाती है कहाँ पर, <coughs> इस थाइमस सेल्स में। थाइमस सेल्स में बेटा माइग्रेट करने के बाद जहाँ इस बी लिम्फोसाइट का, बी लिम्फोसाइट का प्रोलीफरेशन होगा, ठीक है ना, प्रोलीफरेशन का मतलब है बेटा मल्टीप्लिकेशन होगा। <coughs> ये टी लिम्फोसाइट सेल्स जो होता है बेटा माइग्रेट कर जाती है थाइमस में, थाइमस में इसका क्या होगा बेटा, प्रोलीफरेशन होगा, ठीक है ना, प्रोलीफरेशन होगा, प्रोलीफरेशन होगा। प्रोलीफरेशन होने के बाद अब प्रोलीफरेशन एंड मैच्योरेशन दो चीज़ें होती हैं बेटा, प्रोलीफरेशन एंड मैच्योरेशन। मैच्योरेशन क्या होता है बेटा कि यहाँ पर कोई भी सेल बनेगी, कोई भी सेल बनने के बाद यहाँ पर प्रोलीफरेट होगा थाइमस में, थाइमस में क्या होगा, मैच्योर कर दिया जाएगा। मैच्योरेशन में बेटा इसमें कुछ विशेष प्रकार के रिसेप्टर्स मिल जाते हैं इनको यहाँ पर, जिनको हम C D four and C D eight receptors कहते हैं बेटा, ठीक है ना। ये टी सेल्स में सी डी फोर और C D C D eight जो रिसेप्टर्स होते हैं ये इनको प्राप्त हो जाते हैं कहाँ पर, थाइमस सेल्स में। और जो बी सेल्स होती है बेटा, बी सेल्स, बी सेल्स बेटा बोन मैरो में बनती है, बोन मैरो में बनती है और बोन मैरो में ही रह जाती है मैच्योर होने के लिए, ठीक है ना, बोन मैरो में ही रह जाती है मैच्योर होने के लिए। और यहीं पर ये मैच्योर होने के बाद, समझ लीजिएगा बेटा, यहीं पर ये मैच्योर होगी, मैच्योर होने के बाद, ठीक है ना, मैच्योर होने के बाद तब ये माइग्रेट करती है कहाँ पर, थाइमस सेल्स में। जो आपकी बी सेल्स होती है, बी सेल्स बोन मैरो में ही यहीं पर मैच्योर होगी, मैच्योर होने के बाद थाइमस सेल्स में माइग्रेट करेगी <coughs> और माइग्रेट करने के बाद यहाँ पर भी थाइमस में, थाइमस में बी सेल्स का क्या होता है, सिर्फ प्रोलीफरेशन होता है, ठीक ना, प्रोलीफरेशन होता है, ठीक ना, प्रोलीफरेशन होता है, समझिएगा बेटा। तो जैसे एनसीईआरटी ने यहाँ पर डायरेक्टली लिख दिया है कि ये एक ऐसा स्थान होता है, यह एक ऐसा आर्गन होता है जहाँ पर ओरिजिन होता है, ठीक है ना, जो <coughs> ओरिजिन होता है किसमें, बोन मैरो में, बोन मैरो में जहाँ पर ओरिजिन होता है <coughs> इमेच्योर लिम्फोसाइट्स का, और ये डिफ्रेंशिएट हो जाती हैं, डिफ्रेंशिएट और प्रोलीफरेट होती है लिम्फोसाइट आर्गन में। डिफ्रेंशिएट का मतलब है बेटा, हम बेटा हमने आपको बताया था कि जो हमारी टी सेल्स होती हैं वो टी सेल्स कई प्रकार की होती हैं <coughs> और ये कई प्रकार का मतलब है cytotoxic T cell, T helper, T killer, natural killer. ये हमने आपको पिछले वीडियो में बताया है कि ये सेल्स डिफ्रेंशिएट हो जाती है कि भाई तुम्हारा ये काम है, ये काम है, ये काम है, ठीक, इतना काम यहाँ पर होता है बोन मैरो में, ये होता है बेटा, ठीक है ना। बोन मैरो में सेल्स बनने, बनती हैं, बनने के बाद कुछ हद तक में बी सेल्स बेटा मैच्योर यहीं पर होती है, बोन मैरो में होती है, और टी सेल, टी सेल बेटा, टी सेल का मैच्योरेशन और प्रोलिफरेशन कहाँ पर होता है बेटा? थाइमस में होता है, ठीक है ना, <coughs> थाइमस में होता है। याद रखिएगा बेटा, याद रखिएगा बेटा, bone marrow, bone marrow birds में नहीं पाया जाता है, ठीक है ना, बर्ड्स में नहीं पाया जाता है, बोन मैरो बर्ड्स में नहीं पाया जाता है। तो उसमें जो लिम्फ, <coughs> लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं, उसमें जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं उनको बनाने का काम कौन करता है बेटा? फैब्रिसियस बर्सा, ठीक है ना। बर्ड्स में बोन मैरो नहीं पाया जाता है, उसमें लिम्फोसाइट सेल्स बनाने का काम करती हैं कौन? फैब्रिसियस, याद रखिएगा बेटा, फैब्रिसियस बर्सा, ठीक है ना, फैब्रिसियस बर्सा याद रखिएगा। बर्ड्स में बोन मैरो एब्सेंट होता है, उसमें ये ऑर्गन पाया जाता है जो कि जो कि आपके जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं इनको बनाने का काम करती हैं। अब बेटा एक बार थाइमस में आ गया, ठीक है ना, एक बार थाइमस में आ गया और थाइमस में इनका क्या क्या हो गया बेटा, मैच्योरेशन हो गया और प्रोलिफरेशन हो गया, समझिएगा बेटा, ठीक है ना। इसके पहले जो बताया है कॉन्सेप्ट उसको याद रखिएगा, नोट भी करते जाइएगा बेटा, ठीक है ना। वीडियो को आप पॉज करके पहले नोट कर लीजिएगा तब आगे बढ़िएगा, नहीं तो फिर सब दही बन जाएगा ऐसे, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर अब देखो यहाँ पर ये प्रोलिफरेट और मैच्योर होंगे। मैच्योर होने के बाद थाइमस में, थाइमस में मैच्योर होने के बाद आपकी जो बी सेल्स और टी सेल्स होती हैं ये माइग्रेट कर जाती हैं। कहाँ पर भेज दी जाती हैं बेटा, इनको भेज दिया जाता है सेकेंडरी lymphoid organ में भेज दिया जाता है, ठीक ना, सेकेंडरी lymphoid organ में भेज दिया जाएगा। फिर इनको सेंड कर दिया जाता है बेटा कहाँ पर, सेकेंडरी lymphoid organ में, <coughs> ठीक है बेटा, ठीक है, सेकेंडरी lymphoid organ, ठीक। चलो मैं, आप इतना समझ गए होंगे बेटा, यहाँ पर ये आपको समझ में आ ही गया होगा। मैं मिटा रहा हूँ इसको बेटा, थोड़ा सा ये गीला किया, साफ सही से मिट नहीं रहा था, ठीक है। चलो अब देखते हैं कि अब एक बार प्रोलिफरेशन हुआ, मैचुरेशन हुआ, किस चीज़ का, हमारी लिम्फोसाइट सेल्स का प्रोलिफरेशन एंड मैचुरेशन। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर आप लिख लीजिएगा बेटा प्रोलिफरेशन एंड मैचुरेशन। एक मिनट बेटा, ये गीला हो गया, मैं वीडियो को पॉज करके पहले इसको ड्राई करता हूँ। हाँ बेटा देखो अब समझिएगा बेटा, थोड़ा सा गीला हो गया था, इसको ड्राई किया बेटा, क्योंकि मिट नहीं, मिटता नहीं ना, ये ब्लू इंक है, पता नहीं क्यों ड्राई हो जा रहा है, ठीक ना। ये बोन मैरो थाइमस याद रखिएगा बेटा, ठीक है ना। बोन मैरो में क्या हुआ, यहाँ पर सारी बी सेल्स बनी, और थाइमस में, थाइमस में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है बेटा कि जैसे वहाँ पर जो सेल्स होती हैं, सेल्स जो होती हैं बेटा, हमने कहा कि मैच्योर कर दी जाती हैं, जो लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं वो मैच्योर कर दी जाती है। मैच्योर करने का मतलब होता है बेटा कि जो आपकी टी सेल्स और बी सेल्स होती हैं ये मैच्योर किस लिए किया जाता है, क्योंकि इनका काम होता है कि एंटीजन को डिटेक्ट करके उसको डिस्ट्रॉय करना। तो इसका मतलब है थाइमस में जो सेल्स आ जाती हैं वो एंटीजन सेंसिटिव हो जाती हैं, ठीक है, याद रखिएगा थाइमस में जो एंटीजन सेंसिटिव सेल्स बन जाती हैं बेटा, ठीक। <coughs> यहाँ पर एंटीजन सेंसिटिव हो गई।
एंटीजन सेंसिटिव होने के बाद अब जो हमारी सेल्स बन वहाँ पर प्रोलिफरेट हो गई, बन चुकी थी <coughs> बन चुकी थी, अब वो कहाँ पर माइग्रेट कर कर जाएंगे, कर, कर दी जाएंगी? सेकेंडरी लिम्फॉइड टिश्यू में, ठीक है ना, सेकेंडरी lymphoid organ में। तो आपको पता है कि सेकेंडरी जो lymphoid organ है, ठीक है ना, सेकेंडरी lymphoid organ जो होता है यहाँ पर सेकेंडरी lymphoid organ में जो हमने आपको चार नाम बताए थे बेटा, एक होता है बेटा आपको स्प्लीन बताया था बेटा, ठीक है ना, स्प्लीन बताया था, टॉन्सिल बताया था, ठीक है ना, पेयर ऑफ पैचेस बताया था बेटा, पेयर्स ऑफ ऑफ पैचेस बताया था, पेयर्स ऑफ पैचेस, और बेटा और और अपेंडिक्स बताया था, ठीक है ना बेटा, अपेंडिक्स, अपेंडिक्स, ठीक है ना, अपेंडिक्स बताया था, ठीक है ना, spleen, tonsil, pair of patches. अब क्या होगा यहाँ पर, इसको आप ऐसे समझिए बेटा, जैसे क्या होता है कि जैसे क्या होता है कि कोई भी एक डिफेंस सिस्टम काम करता है हमारी कंट्री में। जैसे आपको मैं अगर बात करूं कि चलो मैं इलाहाबाद शहर की बात करता हूं, प्रयागराज का, प्रयागराज की बात करता हूं, तो पूरा का पूरा एक हमारी जो हमारी हमारी जो हमारा जो पूरा का पूरा प्रयागराज शहर है उसमें अगर कोई डिफेंस डिफेंस सिस्टम का काम करता है तो हमारी पुलिस काम करती है। तो पुलिस कैसे काम करती है इस चीज़ को समझेंगे बेटा। जैसे पहले तो पुलिस कहाँ पर तैयार की जाती है, वो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं, जहाँ पर पुलिस को तैयार किया जाता है, वहाँ पर उनको समझाया जाता है कि देखो अपराधी ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, इनको ऐसे पहचानना होता है, इनको डिटेक्ट करना होता है, डिटेक्ट करने के बाद फिर उनको ये ये पनिशमेंट दिया जाता है अकॉर्डिंग टू the law, ठीक, जो उनको वहाँ पर ट्रेनिंग में समझा दिया जाता है, पूरा पूरा भारतीय कानून के अनुसार उनको पूरी की पूरी ट्रेनिंग दे दी जाती है। तो वो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर क्या हुआ, वो उनका प्राइमरी lymphoid organ हुआ, ठीक है ना, प्राइमरी lymphoid organ हुआ पुलिस ट्रेनिंग सेंटर। अब वहाँ पर जितने भी पुलिस हैं वो सब तैयार हो चुके हैं, यानी कि वो क्या हो चुके हैं, कल्प्रिट सेंसिटिव हो गए हैं, यानी अपराधियों के प्रति वो सेंसिटिव बन चुके हैं वहाँ पर, ठीक। अब वहाँ से वहाँ से वो निकलेंगे, निकलने के बाद क्या होगा, विभिन्न चौकियों पर भेज दिए जाएंगे। जो पुलिस चौकियाँ बनी होती हैं पूरे इलाहाबाद शहर में, जो थाने बने होंगे, चौकियाँ बनी होंगी, वो वो वहाँ पर भेज दिए जाएंगे। तो जो पुलिस चौकियाँ हैं वहाँ पर, और उस पुलिस चौकियों का अपना एक निश्चित क्षेत्र होता है, और उस निश्चित क्षेत्र में वो पुलिस चौकी होती है, और उस निश्चित क्षेत्र में वो अपना उस उस निश्चित क्षेत्र में जो भी अपराध होगा उसके लिए वो पुलिस वहाँ पर जाएंगे और अपराधी को पकड़ते हैं, उनको पनिश करते हैं। ये पुलिस का काम होता है बेटा। तो जो यहाँ पर चौकियाँ हैं, और ये चौकियाँ यहाँ पर क्या काम कर रही हैं, सेकेंडरी lymphoid organ का काम कर रही हैं। ठीक यही बिल्कुल सेम टू सेम यही एग्जैक्ट बिल्कुल हमारी बॉडी में भी होता है। कैसे, जैसे मैंने कहा कि बोन मैरो में क्या हुआ, बोन मैरो में ब्लड सेल्स बनता है, लिम्फोसाइट सेल्स बनता है, थाइमस में यहाँ पर मैच्योर होता है, मैच्योर होने के बाद वो माइग्रेट कर दिया जाता है कहाँ पर, सेकेंडरी lymphoid organ में। यानी ये पुलिस ट्रेनिंग सेंटर था, पुलिस ट्रेनिंग सेंटर, यहाँ पर वो लिम्फॉइड सेल्स बनी, बनने के बाद ये माइग्रेट कर गई कहाँ पर, ये स्प्लीन में, ठीक है।
और बेटा याद रखिएगा थाइमस जो होता है, थाइमस की साइज जो होती है बेटा जन्म के समय बड़ी होती है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है थाइमस की साइज रिड्यूस होती चली जाती है बेटा, ठीक है ना। जैसे ओल्डर एज में थाइमस की साइज बहुत ज़्यादा, बहुत कम, बहुत, बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है और ये बहुत कम बचता है इस वजह से बेटा, क्योंकि ओल्डर एज में हमारी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है और कई प्रकार की बीमारियाँ हमें घेर लेती हैं because of the reduction of this thymus, ठीक है। <clears throat> क्योंकि हमारा immune system जो है बेहतर काम कब करेगा, जब हमारी लिम्फोसाइट सेल्स अधिक से अधिक होंगी और प्रोलिफरेट करके हमारे बेहतर परफॉर्म करेंगी। जो जब इसकी साइज़ घट जाएगी तो हमारी हमारी जो लिम्फोसाइट सेल्स हैं उनका भी फॉर्मेशन कम मात्रा में होगा, ठीक। चलो सेकेंडरी लिम्फोसाइट्स ऑर्गन। अब मैंने कहा चलो यहाँ पर क्या हुआ, चलो एक जैसे मैं एक कार्टून बनाता हूँ, ठीक है ना। मैंने मैंने यहाँ पर एक कार्टून बनाया, ठीक है ना, ये एक, चलो ठीक है ना, ये एक कार्टून बनाया हमने, ठीक है ना, ये एक कार्टून बनाया। अब क्या हुआ, चलो इसकी आंखें भी बना देते हैं, इसकी नाक भी है, ये हंसता हुआ है, ठीक है ना, हंसता हुआ है, ठीक ना, इसके हाथ भी है यार, समझ जाओ, ये हाथ भी है, इसके पैर भी है, ठीक। <laughs> हंसना नहीं बेटा, ठीक है ना, ये समझने के लिए बनाया है, समझिएगा इसको। <clears throat> देखो यहाँ पर क्या है बेटा, बोन मैरो है, यहाँ पर क्या है बेटा, थाइमस है, ठीक है ना। हार्ट के, हार्ट के जस्ट बीनीथ होता है, जहाँ पर आपका हार्ट होता है, हार्ट के जस्ट बीनीथ ये प्रेजेंट होता है बेटा, ठीक है ना। <clears throat> Heart के जस्ट बीनीथ ये आपका थाइमस प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पर, यहाँ पर क्या बनती है, यहाँ पर अगर मैं इसको थोड़ा सा दूसरे कलर से अगर मैं डिनोट करना चाहूँ, जो primary lymphoid organ है, चलो इसको, इसको इसी कलर से रहने दो, ये secondary lymphoid organ दूसरे कलर से डिनोट कर देंगे, ठीक है ना। ये यहाँ पर primary lymphoid organ क्या हो गया, ये आपका बोन मैरो हो गया, बोन मैरो हो गया, बोन मैरो हो गया, ये आपका क्या हो गया, थाइमस हो गया, ठीक है ना, थाइमस हो गया। यहाँ पर क्या हुआ बेटा, यहाँ पर आपकी टी सेल्स बी सेल्स का फॉर्मेशन हुआ, मैचुरेशन हुआ, मैचुरेशन हुआ, यहाँ पर, यहाँ पर मैचुरेशन होने के बाद यहाँ पर यहीं पर एंटीजन सेंसिटिव हो जाएंगे बेटा, ठीक है ना। बी सेल्स का, बी सेल्स एंटीजन सेंसिटिव यहीं पर हो जाती है, बी सेल्स एंटीजन सेंसिटिव यहीं पर हो जाती है, लेकिन थाइमस में टी सेल का, थाइमस में टी सेल का एंटीजन सेंसिटिव होता है, क्योंकि उसमें सी डी फोर और सी डी एट रिसेप्टर्स लग जाते हैं बेटा, ठीक है ना। फिर क्या हुआ, अब बी सेल्स भी यहाँ पर आई और बी सेल्स भी प्रोलिफरेट कर ली। यहाँ पर टी और बी सेल्स दोनों मैच्योर कंडीशन में है और प्रोलिफरेट कर चुकी हैं, यानी हमारा पुलिस फोर्स बन करके तैयार हो चुकी है। अब इनको भेज दिया जाएगा कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर भेज दिया गया, ठीक ना, ये, ये, ठीक है ना, यहाँ पर ये जो हेड वाला रीजन है, यहाँ पर ये, ये, यहाँ पर ये, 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 ठीक है ना, ये, ठीक। <clears throat> समझिएगा बेटा, जो हमने रेड कलर से बनाया है ये आपका secondary lymphoid organ है, secondary lymphoid organ. देखो सबसे पहली चीज आता है क्या बेटा, स्प्लीन। स्प्लीन कहाँ पर प्रेजेंट होता है बेटा, आपके इस साइड में प्रेजेंट होता है बेटा, यहाँ पर इस साइड में स्प्लीन आपका प्रेजेंट होता है। और स्प्लीन आपको, स्प्लीन आपको हमने इलेवंथ में पढ़ा, पढ़ा रखा है बेटा कि ये यहाँ पर आरबीसी का फिल्ट्रेशन होता है, ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है, जो, जो जो ओल्डर आरबीसी हो सकती हैं, जो डैमेज आरबीसी हो सकती हैं, वहाँ पर आरबीसी को ट्रैप कर लिया जाता है और आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, यानी ये ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसी होती हैं। तो यहीं पर बेटा, यहीं पर बेटा आपका क्या होता है बेटा, ठीक है ना, चलो ब्लू कलर से बन गया बेटा, ठीक है, याद रखिएगा। यहीं पर आपका स्प्लीन होता है और स्प्लीन में, स्प्लीन में क्या कौन, कौन सी सेल्स भेज दी जाएंगी, यही सेल्स जो यहाँ पर प्रेजेंट थी, जो यहाँ पर प्रेजेंट थी, ठीक है ना बेटा। यहाँ पर मैं इसको रेड से ही कर देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है ना, कार्टून ही है यार, समझ, समझ जाना इसको। क्या होगा, यहाँ पर स्प्लीन में जो आपकी टी और बी सेल्स एंटीजन सेंसिटिव हो चुकी हैं वो यहाँ से कुछ यहाँ भेज दिया जाएगा, ठीक है ना, कुछ को यहाँ भेज दिया जाएगा, ठीक ना, यहाँ कुछ को यहाँ भेज दिया जाएगा, यहाँ भेज दिया जाएगा, यहाँ भेज दिया गया, यहाँ, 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 हर जगह पर इनको भेज दिया जाएगा। तो बेटा स्प्लीन क्या होता है, स्प्लीन में ये सेकेंडरी lymphoid organ होता है और जो mature, mature antigen sensitive lymphocyte cells होती हैं इनको यहाँ पर भेज दिया जाएगा, ठीक है ना। टॉन्सिल, टॉन्सिल यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, इनको यहाँ पर भेज दिया गया, ठीक है ना। ल-, फिर क्या है बेटा, पेयर ऑफ पैचेस, ठीक है ना, Peyer of patches, Peyer of patches बेटा, बेटा, बेटा स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है पेयर ऑफ पैचेस, वो इनको यहाँ पर भेज दिया गया, ठीक है ना, यहाँ पर भेज दिया गया। अपेंडिक्स, अपेंडिक्स बेटा, अपेंडिक्स बेटा ये लार्ज, अ, जो है लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट होता है, इनको यहाँ भेज दिया गया। और एक चीज़ और होता है बेटा लिम्फ नोड, ठीक है ना बेटा, lymph, lymph node, lymph nodes ये ग्रोइन रीजन पर प्रेजेंट होते हैं बेटा, ग्रोइन रीजन पर प्रेजेंट होते हैं ये लिम्फ नोड्स, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ, यहाँ, ठीक है ना, यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं और हमारे यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक ना, लिम्फ नोड्स, <clears throat> lymph nodes. तो सारे के सारे एंटीजन सेंसिटिव जो पुलिस फोर्स हमारी तैयार हो चुकी है, यानी बी सेल्स और टी सेल्स जो कंप्लीट अप मेच्योर हो चुकी हैं, प्रोलिफरेट हो चुकी हैं और डिफ्रेंशिएट हो चुकी हैं, वो सब के सब अब उनको इन विभिन्न चौकियों पर भेज दिया जाएगा। अब विभिन्न चौकियों पर भेज दिया गया, पता चला यहाँ पर कोई इन्फेक्शन हुआ, यहाँ पर इन्फेक्शन हुआ तो ये वाली, ये वाली जो, ये वाला जो क्षेत्र है किस वाली चौकी के हिस्से में आ रहा है, किस पुलिस थाने के हिस्से में आ रहा है, ये इस वाले लिम्फ नोड के हिस्से में आ रहा है। तो यहाँ से वो लिम्फ नोड से, लिम्फ नोड से बेटा वो आपकी टी सेल्स बी सेल्स निकलती हैं। निकलने के बाद कैसे परफॉर्म करती हैं वो हम पिछले लेक्चर में देख चुके हैं। ये टी सेल्स बी सेल्स निकलती हैं, यहाँ पर आकर के इस एंटीजन को डिस्ट्रॉय कर देंगी, मार देंगी। इस हिस्से में हुआ तो इस साइड वाले लिम्फ नोड काम करेगा, ठीक है ना। यहाँ पर इस जोन में हुआ, इस जोन में हुआ तो यहाँ पर तो क्योंकि ज़्यादातर इन्फेक्शन हमारा इसी जोन में होता है, क्योंकि बेटा यहाँ पर हमारा जो <coughs> एयर <coughs> एयर होता है, फूड होता है, वो इसी से भी पास होता रहता है बेटा, इस वजह से इन्फेक्शन के चांसेस यहाँ पर अधिक होते हैं। इस वजह से यहाँ पर तीन पुलिस चौकियाँ बना दी गई हैं। एक होता है बेटा हमारा स्प्लीन, ठीक है ना, एक होता है स्प्लीन, दूसरा होता है पेयर ऑफ पैचेस, तीसरा होता है अपेंडिक्स। यानी ये तीन चीज़ें दे दी गई हैं, स्प्लीन दे दिया गया है, पेयर ऑफ पैचेस दे दिया गया है और अपेंडिक्स दे दिया गया है, ठीक है ना, अपेंडिक्स दे दिया गया है। और इस वाले जोन में जो इन्फेक्शन होगा, ठीक है ना, इस वाले जोन में जो इन्फेक्शन होगा, ये इस, ये टॉन्सिल वाली पुलिस चौकी को काम सौंप दिया जाएगा कि यहाँ पर आप बी सेल और टी सेल यहाँ पर बैठे रहो, कोई पैथोजन आएगा, को, कोई एंटीजन आएगा, कोई भी एंटीजन वहाँ पर पहुँचा, वहाँ पर टी सेल निकलेगा, टी सेल, टी सेल निकलेगा और टी हेल्पर जो है उसको डिटेक्ट करेगा, पहचानेगा, पहचानने के बाद जाकर के बी सेल को इन्फॉर्मेशन देगा, उसको सिग्नल प्रोवाइड करेगा। बी सेल प्लाज्मा सेल में और मेमोरी सेल में कन्वर्ट हो जाती है। प्लाज्मा सेल मेमोरी सेल जैसी इन्फॉर्मेशन होगी, अगर वो पहले से ही, अगर उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन चुकी होगी तो वहाँ पर पैसिव इम्यूनिटी को शो करेगा और तुरंत ही उस एंटीजन को वहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। अगर वो पहली बार उस एंटीजन का एक्सपोजर हुआ होगा तो क्या करेगा, वो बी सेल्स एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करती है। आपको पता है कि 2000 पर सेकेंड एंटीबॉडी, 2000 पर सेकेंड एंटीबॉडी हमारी प्लाज्मा सेल फॉर्मेशन कर सकती है। तुरंत ही एंटीबॉडी बनाया, एंटीबॉडी बनाने के बाद जो भी एंटीजन आया है उसको वहीं पर मार गिराएंगे, ध्वस्त कर देंगे। ठीक है, क्लियर हुआ बेटा? तो याद रखिएगा बेटा, लिम्फ नोड जो होता है बेटा सॉलिड स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पर प्रेजेंट होता है, और ये स्प्लीन जो होता है बेटा ये आपके ब्लड को फिल्ट्रेशन करने का काम, काम करता है बेटा। यहाँ पर लिखा हुआ है बेटा एक लार्ज बीन शेप्ड होता है, mainly contain lymphocyte and phagocytes. ये क्या बनाता है बेटा, स्प्लीन जो होता है साफ साफ लिखा है बेटा, लिम्फोसाइट एंड फैगोसाइट सेल्स को बनाती है। फैगोसाइट सेल्स क्या होती हैं बेटा, वो मैक्रोफाज होती हैं, वो आपको पता है बेटा, ठीक है ना। मोनोसाइट सेल्स ही जब निकल करके, निकल करके बेटा वो टिश्यूज़ में चली जाती हैं तो वो मैक्रोफाज का काम करती है बेटा। ये फैगोसाइटोसिस सेल्स होती हैं, ठीक ना। ये ब्लड को फिल्टर करने का भी काम करता है। और ब्लड बर्न माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो ब्लड में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बनते हैं बेटा, वहाँ पर जो होते हैं ब्लड में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, उनको वहीं पर वो दबोच करके ख़त्म कर देगी, क्योंकि वहाँ पर कौन मौजूद है, हमारी पुलिस मौजूद है। क्यों? क्योंकि वो चौकी है, एक पुलिस चौकी है, और वहाँ पर वो सेकेंडरी lymphoid organ प्रेजेंट होता है, इस वजह से उसको वहीं पर ख़त्म कर दिया जाता है। ठीक, चलो ये चीज़ बेटा आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा बेटा। अब हम एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा जो एक बार एग्जाम में आ चुका है, एक बार क्या कई बार एग्जाम में आ चुका है बेटा, जो हमारा और, और पैसेज, और पैसेज जो ओपन पैसेज एरिया होता है बेटा, जो रेस्पिरेटरी पैसेज ट्रैक्ट हो गया और, अ, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अलावा जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हो गया, यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट हो गया, यानी इन तीन पैसेज जो यहाँ पर दिया हुआ है, ई टी सी करके दिया हुआ है बेटा, यानी respiratory digestive and urinogenital, E T C नहीं दिया बेटा, ठीक ना, respiratory digestive and urinogenital tracts दिया है बेटा। यहाँ पर भी हमारी lymphoid organ होते हैं, ठीक है ना, lymphoid organ नहीं लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, दिमाग में रखिएगा, लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, जिसको हम, जिसको हम MALT के नाम से जानते हैं। लिखा है बेटा MALT, mucosa associated lymphoid tissue, mucosa associated lymphoid tissue. यहाँ पर कोई भी, कोई भी अगर पैथोजन का एक्सपोजर होगा तो ये भी बेटा, यहाँ पर भी बेटा कौन प्रेजेंट होता है, ये यही पुलिस चौकी ही है ये यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पर पूरा का पूरा लिम्फॉइड जो, जो हमारा रेस्पिरेटरी पैसेज होता है ये भी एक पुलिस चौकी का ही काम करती है। यहाँ पर कोई एंटीजन का एक्सपोजर होगा तो तुरंत भी वहीं पर उसको दबोच लेंगे। और total lymphoid, total lymphoid organ का, ठीक है ना, टोटल लिम्फॉइड टिश्यू का, ठीक है, टोटल लिम्फॉइड टिश्यू का 50% हिस्सा, 50% हिस्सा अकेले MALT कंटेन करता है, ठीक है ना, MALT कंटेन करता है। याद रखिएगा एनसीईआरटी में बेटा साफ-साफ लिखा हुआ है, आप लोग ये देखेंगे बेटा कि एनसीईआरटी के इस लास्ट पैराग्राफ में देखेंगे यहाँ पर there is lymphoid tissue also located within the lining of, lining of major tract, जो मेजर ट्रैक्ट होता है respiratory, digestive and urinogenital tracts called mucosa, mucosa associated lymphoid tissue, जिसको MALT कह रहे हैं। और ये लगभग 50%, ठीक है ना, कह रहा है कि 50% हिस्सा जो लिम्फॉइड टिश्यू होती है उसका बनाता है बेटा। याद रखिएगा इस MALT शब्द को, इसको पूरा नाम भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना, MALT, MALT, ठीक है ना, कैपिटल लेटर में रहेगा, mucosa, mucosa associated lymphoid tissue, ठीक है ना, टिश्यू कितना, fifty percent, fifty percent of total, total lymphoid tissue, lymphoid, lymphoid tissue, lymphoid tissue का टोटल 50% हिस्सा अकेले कंट्रीब्यूट करती है कौन, ये MALT, ठीक है बेटा। तो अब ये आपको होप कि ये पूरा का पूरा कंप्लीटली आपको समझ में आ गया बेटा। एक कहानी के, कहानी के तौर पे आप इसको समझिए, बिल्कुल जैसे आ-, ऐसा समझिए, ऐसा पढ़िए कि बिल्कुल ये हम कहानी पढ़ रहे हैं। जैसे हम पुलिस चौकी का जो मैंने एग्जाम्पल दिया कि एक ट्रेनिंग सेंटर होता है प्राइमरी lymphoid organ, और जो पुलिस थाने और चौकियाँ बनी हैं ये सेकेंडरी lymphoid organ.